गाउ में लगी आग मची अफरात अपरी चार घर हुए जलकर राग वार्सो यनुमंडल छेत्र के बलिया वैलान थाना अंतर गत चंदार पंचायद बगभा गाउ में बाई नमबर चार और पंच में आग लगी जिसमें चारों तरफ अफरात अफरी का माहौल मच गया है अपनी जान बचाने के लिए लोगों ने सामान चोड़कर इदर भागने लगे इतने में ही गाउ में आग लगने की खबर फैल गई जिससे गाउं के लोग आग बचाने लगे आग पर काबू पालिया गया लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी जिसमें पूरी तरह से चार घर चलकर राख हो चुके हैं चारों घर से किसी प्रकार का कोई सामान नहीं निकल पाया जिसके कारएं चारों घर के परिवारों को लाखों रुपे का नुकसान अठाना पड़ा अभी तक कोई मुआपजरासु की खोश्टा नहीं की गई है प्रसासन को सूचा देने पर प्रसासन ने ततपरता दिखाते हुए फायर ब्रिगेट की यूनिट घटना सल पर भेजी एवं बल्या वैलों धाना प्रभारी दिरेश कुमार घटना सल पर पहुचे एवं नरीक शन किया कि यह आग जो लगी है कैसे लगी आग यह आग बिली के पोल से लगी है तार्ग तार्ग डिस्कनेक होने के कारण वह चिंगारी मारा चिंगारी से के आते घर में गिरा घर से गिरने के बाद वह आग लगी तकरीबन 11 और 12 के बीच में तो आपने क्या किया आग जो लगी तो किस-किस का घर को चटी हुआ क्या क्या चटी हुआ है मुहमद आलमगीर अताओर रहमान मजरुलहक महमुद आलम यह चार आजमी का ते बहुत बरा च्टी हुआ है च्टी मे क्या क्या अम्-पपर हुआ है जितना गहर में हता सारा जल के राः इसकी सूचना किसी को दिया गिया इसका दिया गिया पुलिस आग द्मकल भी साथ मी लेकर आयो ने कि लिकिन जिससे के कारण किया आग पैे का brushing dot थे ने लोग पाया मुद आने से आग में कान्ड्रो पना मुस्किर दामलों के लिए गारी खुद में पाया